हाय, कैसे हैं आप सभी लोग? तो यहाँ पे आज हम बात करने वाले हैं यार तीन ऐसे क्रिप्टो करेंसीज के बारे में जो आप लॉन्ग टर्म तक होल्ड करते हैं तो आपको बहुत अच्छा रिटर्न दे सकता है। वैसे देखो यार, लॉन्ग टर्म कहने का मतलब है मिनिमम दो साल का आपको लेके चलना पड़ेगा पेशेंस के साथ। हो सकता है उससे पहले भी दे दे, लेकिन हाँ दो साल का अगर आप आ, इनको टाइम लेके चलते हैं तो आपको बहुत अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। देखो यार करेंटली पूरे ओवरऑल वर्ल्ड के अंदर अट्ठारह हज़ार से ज़्यादा क्रिप्टोज करेंसी अभी जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तो तो इसमें से बहुत सारी स्कैम भी होती है। तो जब लॉन्ग टर्म के लिए हम किसी क्रिप्टो को होल्ड करते हैं तो सबसे ज़्यादा देखने की बात ये होती है कि कोई मजबूत प्रोजेक्ट को हम होल्ड करें जो आने वाले लंबे समय तक टिके और हमें साथ ही साथ अच्छा रिटर्न दे के जाए। तो इस यही चीज़ को देखते हुए यहाँ पे मैं आपके लिए तीन क्रिप्टो करेंसी बताने वाला हूँ, तो पेशेंस के साथ इनको आप होल्ड कर सकते हैं। पहले क्रिप्टो करेंसी की बात करें तो यार देखो बहुत ज़्यादा ये सॉलिड प्रोजेक्ट है और अभी हाँ इसने पिछले कुछ दिनों से इसका ट्रैक रिकॉर्ड सही नहीं है, पिछले लगभग मार्केट जब से डाउन है छः सात महीने से, लेकिन हाँ अगर आप इसे लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं तो इसमें कोई शक नहीं है, आपको बहुत अच्छा रिटर्न देके जाएगा। और इसके खुद जो फाउंडर है वो अपने काफ़ी सारे इंटरव्यू में कह चुके हैं कि ये जो टोकन है इसको जो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करेगा उनको बहुत अच्छा यहाँ पे रिटर्न देखने को मिल सकता है। इस टोकन का नाम है यार Cardano. ज़रूर आपने इसका नाम सुना होगा। टॉप टेन क्रिप्टो करेंसीज के अंदर अपनी जगह बना के अभी तक रखा हुआ है। टोटल वैल्यू लॉक में ये आपको टॉप फाइव के अंदर आता है। तो बहुत ही सॉलिड प्रोजेक्ट है। और Cardano पे अगर आप आ, दो साल से ज़्यादा का अगर आप बेट लगाते हैं तो ये आपको बहुत अच्छा रिटर्न दे के जाएगा। इसने ऑल टाइम हाई लगभग तीन डॉलर का टच किया था, लेकिन उसके बाद से ये अभी एक डॉलर के आसपास ट्रेड हो रहा है क्योंकि ओवरऑल मार्केट डाउन है। लेकिन हाँ ये लॉन्ग टर्म में Cardano बहुत ही सॉलिड प्रोजेक्ट है और ट्रस्टेबल प्रोजेक्ट है। इसके जो फाउंडर है चार्ल्स हॉस्किंसन, वो वही है जिन्होंने इथेरियम को भी बनाने में मदद की है। इथेरियम के जो को फाउंडर है उन्होंने ये Cardano को भी यहाँ पे बनाया है। तो इस हिसाब से आप इस Cardano पे अच्छा खासा बेट कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, पेशेंस के साथ आपको बहुत अच्छा यहाँ पे रिटर्न देने वाला है। दूसरे प्रोजेक्ट की बात करें तो ये अपना hubai token है। वैसे देखो यार मैं जो भी बता रहा हूँ इनकी रेट मार्केट में करेंटली बहुत कम है, तो चाहें तो आप अच्छा खासा इन्हें स्टॉक कर सकते हैं और लॉन्ग टर्म में इनकी प्राइस डेफिनेटली जाने ही वाली है ऊपर, क्योंकि इनके पीछे की जो प्रोजेक्ट है वो बहुत सॉलिड है। दूसरे टोकन की बात करें तो ये आपको hubai token है। हुबई ग्लोबल आपने नाम सुना होगा, दुनिया का काफ़ी बड़ा एक्सचेंज है। जैसे कि बी एन बी टोकन है जो कि बाइनेंस दुनिया की सबसे बड़ी एक्सचेंज का टोकन है, जिसने बहुत ही अच्छा रिटर्न दिया है पिछले कुछ सालों में। वैसे ये hubai token है और ये भी अभी करेंटली आठ डॉलर के आसपास ट्रेड हो रहा है। लेकिन हाँ अगर आप इसे भी लॉन्ग टर्म तक होल्ड करते हैं तो hubai token भी आपको बहुत अच्छा यहाँ पे रिटर्न दे के जाएगा, क्योंकि इसके पीछे का जो प्रोजेक्ट है हुबई ग्लोबल वो काफ़ी सॉलिड प्रोजेक्ट है। तो इस हिसाब से अगर आप इसे भी लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं तो hubai token भी बहुत अच्छा यहाँ पे आपको रिटर्न दे के जाने वाला है। और फाइनल और तीसरे कॉइन की बात करें जो अपने आप में काफ़ी सॉलिड प्रोजेक्ट है वो है Polkadot। डॉट टोकन इसका आपको नेटिव टोकन है डॉट।
ये भी बहुत ही ज़्यादा सॉलिड प्रोजेक्ट है और ये अभी करेंटली अठारह डॉलर के आसपास ट्रेड हो रहा है और इसे अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं तो Polkadot भी आपको नेक्स्ट लेवल रिटर्न दे के जाने वाला है। वैसे ऑलरेडी ये काफ़ी अच्छा इसने रिटर्न दे दिया है और लेकिन हाँ लॉन्ग टर्म में अगर इन्हें आप होल्ड कर पाते हैं तो ये भी एक बहुत ही सॉलिड प्रोजेक्ट है। ये कुछ तीन मैंने ऐसे क्रिप्टो करेंसीज बताए हैं जो अगर आप चाहें तो मिनिमम दो साल का पेशेंस के साथ इन्हें होल्ड कर पाते हैं तो ये आपको बहुत अच्छा रिटर्न दे के जाने वाला है। वैसे यार देखो बहुत सारे मार्केट में क्रिप्टो करेंसी है तो आप करंटली मैंने बताया अठारह हज़ार से ज़्यादा है, तो ऐसे में बहुत सारे और भी हो सकता है, अच्छे अच्छे टोकन हो सकता है, लेकिन ये जो टोकन मैंने बताया है ये बहुत ही लो रिस्क के साथ आपको क्रिप्टो करेंसी ऑलरेडी काफ़ी रिस्क के साथ आता है, लेकिन उनमें भी बहुत कम रिस्क के साथ ये टोकन है। और हाँ, इनमें एक चीज़ का ध्यान रखें, इनके इनमें आप इन्वेस्टमेंट के समय डीसीए करने के बारे में ज़्यादा फोकस करें, डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग, यानी कि जब हल्का डीप दिखे तो आपको एक्युमुलेट करने की इसको कोशिश करनी चाहिए। मार्केट अप डाउन होता रहता है तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन हाँ डीसीए इसमें आप करते रहें, एक अलग स्ट्रेटेजी के साथ इसमें आप मूव करेंगे तो ये आपको बहुत अच्छा रिटर्न देके जा सकता है। बाकी यार यही रखते हैं आज को वीडियो, उम्मीद आपको पसंद आया, पसंद वीडियो को लाइक करता नहीं, बाय बाय।